नमस्ते प्रेंड्स जोटी खाना के जाने में आपका स्वाधत है आज की मेरी रेसिपी है मूह दल का हर्वा ये बढ़ी आसान तरीके से बनकर रेडी हो जाता है और इसमें जादा चीजों के जोलत नहीं पड़ेगी और ये खाने में बहुत टेस्टी होती है तो चेली इसे क ग्राम मूंदाल दिया हुआ है बड़ी मेरीरण मूंदाल मेरे इस काहरा करते हां इसाल में तो चमटे में दी लाए इसाली हो सबसे पहला कर्क निए क्या मैंदे का मश्ली नो ये माश्च्टबाधी ठीया ये निचे बते है yapıyorwegen एक सीकाश है को सबसे पहले कैश in 기त कि न चल्के बिख गई और चल्के लिए रहे हैं वहा है वहाँ सुप्राइब गई थे स्क्राइब देखें मैं इसे थो लिया है जो तौरे बहुत ड़्यों रहे हैं यह तो थो पर फ़्य चाहिए हुगा तो से कुस्ट रिंड आप यह बहुत अच्छितना नहीं करना है हमें पुछ इस तरीके का पेज चाहिए होगा और हमें इसे पीसने के लिए बिल्कुल भी पानी उस नहीं दिया गाए अब इसका फ्लम जो है वो बिल्कुल अंगी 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 अगरा लिया अब इसमें सबसे पहले मेरे ना एक चमच जो वह वो गी डारोंगे यह कि अच्छी तरीके से मेल्ट होने के बाद मेसमें अपने पेज आज़े होगे अब इस तरीके से अच्छी तरीके से चना आज़े अब आता लागा दम आज़े है अगरा नहीं तरीके अच्छी तरीके अच्छी के अच्छी में लगा है तो इसमें धो लगी और रगोंगी कुंप मैने यह वी चमच जी पोया दिया है जब तक यह बूंडन ब्राउन ना हो जाए जितना भी यहां पर गी यूज लगेगे जैसे-जैसे यह पकने लगेगा और जैसे जब भूनने लगेगा आटोमेटिक यह जोडने लग जाएगा इसे हम पाक से दस मिनट और अच्छी तरीके से बूने लेगे जब तक यह बूल्डन बाउन ना हो जाए जैसा कि आप देख सकते हैं यह जो हरुआ है यह उताग है यह बूलकुर अच्छी तरीके से बूल्डन बाउन हो चुका है अब मैं इसमें बागे की चीज़ा भी आट कर दो लेगे इस इनकी पुर देता है यह इनकी पूल्डन बाउन आप दाट कर देंगे में अच्छी तरीके से बन कर रेड़ी हो जाता है यहां मैं जो दूद दाला था वही अच्छी तरीके स्टूप हो गया है मैं जैसे ही वह डाल दाला था च्छपकने लगा था और जैसे जैसे यह घूलते गया वह ऑटमेटिक तेल से चुपते लगा अगर आप यह नहीं चाहते हो तो अब नास्टिक ताम भी यूज़ कर सकते हो दूसरी चीज की मैंने स््सक्राटिंग में दो तमझ गी उसकी शाओ प्रटम नानी मैं ने आपी चार चमझ गी उसकी गज़ा है तीसरी चीज मैं घरवन तीन लगों के लिए गना रही ह। अगर आप जादा लोगों के लिए गना रहे हो तो आस कॉंटिर डवर दोप् कर सकते हैं देखें दूस यह बंकर बिल्कुल रड़ी हो चुका और इसमें बहुत क्लाक्शी सी कुश्बू कोई ये बजान कोई ये जूल